सब्सक्राइब बटन पे क्लिक कीजिए और हमारी रेगुलर वीडियोज के लिए बैल आइकन को दबाना ला बोलिए नमस्कार दोस्तों अगर डिजितल ब्लोगर में आपका स्वागत है आज हम बात करेंगे अधित्या बिरला मनी और सेमको दोनों स्टोक ब्लोकर्स के कमपैरिजिम के बारे में अंतर के बारे में इस पर्टिकलर वीडियो में आप देखेंगे इन कमपनी के बैककराउंड, खाता खोलने और मेंटेन करने के शुलक, ब्रोकरी जरीट्स क्या है, एक्स्पोजर या लेवलिज किता दिया जाता है अलगलग सेगिमेंट्स में, रीसर्च की एकुरिसी क्या है, ट्रेडिंग अन्य फीचर्स के बारे में बात करेंगे, ताकि आप अंदाजा लगा सकें कि आपके लिए इन दोरों में से कौन सा स्टोक ब्रोकर जादा अप्युक्त है, तो आईए शुरू करते हैं, तो हमेशा की तरह शुरूआत करते हैं, इन कंपनी के बैक्राउंड से, सेमको एक ड वहीं अधित्या गर्रमानी एक फुल सर्विस ब्रोकर है, फुल सर्विस ब्रोकर्स आपको ब्रोकर ज़्यादा लगाते हैं, लेकिन हर तरह की सर्विस, चाहे वो कस्टमर सपोर्ट हो, रिसरच टिप्स हो, अलगले ब्रैवल पर आपको प्रोवाइड करते हैं, डिसकाउं ब्रोकर्स की जादतर ब्रांचिस नहीं होती, सेमको भी उसी फेरिस्त में शामिल है, अधित्या गर्लामानी 1994 में एस्टब्लिश हुआ था, करीब 23 साल हो चुके हैं, इसको लांच हुए 800 शाखाएं हैं पुरे भारत वर्ष में इस पर्टिक्लर ब्रोकर की, ये दोनों ब् उसेमको आपसे 800 से 1400 रुपए लेता है, डिपेंडिंग के आप कौन कौन से अकाउंट कोलते हैं, कमोडिटी अकाउंट खोलने के लिए आपको अलग से पैसे देने होंगे, वहीं आपको डीमेट अकाउंट को मेंटेन करने के लिए हर साल इनको 400 रुपए की राशी अदा क अधित्या बिल्ला मली आपसे वन टाइंग कोस्ट लेता है ट्रेडिंग अकाउंट को खोलने का, वो है साड़े 700 रुपए, इनकी केस में आपको अपको अप्रन कौस्ट लेवल पे चाहे हूँ बात हो, या वो बात हो, एमसी के रूप में अधित्या बिल्ला मली यहाँ प अधित्या बिल्ला मली आपसे पॉइंट तीन प्रतिशत आपकी ट्रेड वैल्यू का ऐस ब्रोकरेज चार्ज किया जाता है, जिसका मतलब है कि अगर आप ट्रेड करते हैं एक लाक रुपए की, तो अधित्या बिल्ला मली आपसे तीन सो रुपए की राश्य वरसूर करेग ब्रोकरेज के रुपए, वहीं सेमको डिसकाउंट ब्रोकर है, पॉइंट टू परसेंट ट्रीड वैल्यू का लेता है और जादा से जादा ब्रोकरेज इनके केस में बीस रुपए बनती है, इर्रिस्पेक्टिव के आप लाक की ट्रेड करें या दस लाक की, आपका जो मैक प्रोकरेज है, वह बीस रुपए ही होगा, अगर आप इनकी ब्रोकरेज क्लिट करना चाहते हैं, तो अर्डिजितल ब्रोकर.ड.com पर जा सकते हैं, वहाँ पे हमने इनके लिए और बाकी करीब सतर से असी ब्रोकर्स के लिए ब्रोकरेज कैलकुलेटर्स बनाए हैं, उनको यूज़ कर सकते हैं थोड़ा सा आपको idea देते हैं कैसे यूज़ कर रहा है तो यह देख सकते हैं आपके यह सेंको का brokerage calculator है इसके अलावा करीब 70-80 अलग लग व्रोकर के calculators यहां design develop किये गए हैं आप अपने हिसाब से किसी की भी brokerage calculate कर सकते हैं तो इस वीडियो में जैसे हम बात कर रहे हैं Samco और अधित्या विल्ला की को Samco की बात करें अगर तो for instance अगर आपको यह brokerage calculator use करना है तो कुछ specific values आप डाल सकते हैं कुछ basic understanding लेने के लिए तो आप यहां पर देख पाएंगे कि जैसी आप calculate button पर click करते हैं overall जो खर्चें हैं वो सामने आ जाते हैं जिसमें brokerage जो कि बताया कि आप 20 रुपया जादा से जादा होगी Samco के case में सेबी के कुछ फीज होती है स्टेम ड्यूटी होता है जो स्टेट गवर्नमेंट को जाता है transaction charges जो GST लगाया जाता है और finally आप देख सकते हैं कि overall जो ब्रोकर जो taxes बनते हैं इस particular trade के ओपर के करीब इतने होंगे तो यह आपको बताएगा figure के actual में आपका profit क्या रहेगा एक particular trade पे Samco अगर आपका broker है तो वही अगर हम बात करें अधित्य बिर्ला मनिकी वही values अगर हम डालते हैं इसमें तो आपको clear cut idea हो जाएगा कि overall आपका take क्या होगा इस case में तो जैसे कि शुरू में बताया गया था कि आपको एक specific percentage देना होगा इस case में brokerage थोड़ी सी ज्यादा है 121 रुपय आपको खर्चा करना पड़ा है और इस case में थोड़ा सा profit जो relatively कम आंका जा सकता है तो generally यही देखा जाता है full service और discount brokers के बीच में जहाँ पे discount brokers आपसे एक flat rate brokerage charge कर दीते हैं वाइल अगर हम बात करें full service brokers की तो वो आपकी trade value के ओपर कुछ percentage commission लेते हैं तो यह है difference इन दोलों stock brokers के बीच में जहाँ तक बात है brokerage की आप ऐसे ही अलगलिक level पे brokerage calculate कर सकते हैं और discount broker.com को visit करके फिर बात आती है exposure की leverage की अब जिनको यह concept नहीं पता उनके लिए बता दे कि यह एक तरह का short term loan होता है जो आपका stock broker provide करता है एक specific interest rate पे अब यह interest rate पंदरा से 22-23% तक जा सकता है SEMCO की case में आप देख सकते हैं कि equity delivery में आपको कोई exposure नहीं मिलेगा लेकिन intraday में आपको चार गुना मिल सकता है हालां कि अगर आप consistently अच्छे trade space करते हैं profit turnover बढ़ियाग मनाते हैं तो इनका जो exposure है actual में 15-20 गुना तक भी जा सकता है अधित्य अबिरला money इंत्राइड में 15 गुना और delivery में 5 गुना provide करता है बाकी के segments में SEMCO relatively बहतर है अधित्य अबिरला money से तो depend करेगा कि आपको किस segment trading करना है वहीं अब आपको ये भी बताते हैं कि अगर आपको exposure या leverage का idea नहीं है कि क्या risks है इसके क्या implications है तो हमारा request यही रहेगा suggestion रादर यही रहेगा कि आप इसका इस्तिमाल ना करें पहले समझें क्योंकि यह definitely आपका profit ज़रूर बढ़ा सकता है लेकि अधित्य सेम टाइम आपको ज़्यादा नुकसान भी पहुंचा सकता है तो यह है exposure आगे वरते हैं बात करते हैं customer service की अब generally full service stock brokers बहतर customer service प्रवाइड करते हैं यह case इसमें भी मालने है अधित्या बिरला मनी आपको email phone, toll free number और offline branches प्रवाइड करता है वहीं सेम को email support phone और toll free number ही दे पाता है लेकिन वहीं अगर हम quality की बात करें तो सेम को बहुत पीछे है जहां तक बात है turn around time की, professionalism की, इनके overall skill set की customer executives में वहीं अधित्या बिरला professional trained executives के साथ आपके, अपने clients के साथ बात करता है और overall time period भी काफी कम है जो आपके problems होंगे उनका समधान लाने के लिए तो definitely जहां तक बात है customer service की आप अधित्या बिरला मनी को choose कर सकते हैं वहीं बात करें research की, trading products की, तो research generally full service brokers provide करते हैं, daily tips, recommendation, analysis तिया जाता है, technical तता fundamental level पे अधित्या बिरला मनी यहां पे भी SEMCO को मात देता है, in fact SEMCO discount broker है, तो आपको basic level की reports ज़रूर दे पायेगा, लेकिन ज जित्या बिरला मनी accuracy की level पे, performance की level पे SEMCO से काफी आगे है, trading segments में कुछ फरक नहीं है, equity mutual funds IPO currency community में आप निवेश कर सकते हैं, depending कि आपकी preference क्या है, risk appetite क्या है, कुछ अन्य features भी है, for instance, अगर हम बात करें AMO after market orders की acceptance की, तो वो जित्या बिरला मनी provide करता है, automated trading भी जित्या बिरल कर सकते हैं, लेकिन अगर चाहिए, तो आपको यहाँ पे थोड़ा सा समय वितीद करना चाहिए, और देखना चाहिए, कि specific level पे feature आपको कौन सा broker provide कर पाएगा, अब हम थोड़ा सा समय बिताते हैं, इनके trading platforms के बारे में, अब trading platforms ज़रूरी इसलिए हैं, क्योंकि इनकी performance के base पे ही decide होता है, कि क्या आप सही समय पे trade place कर पाएंगे, अगर ऐसा नहीं होता है, तो potential जो opportunities होती है profit बनाने की market में, उसमें आप lose out कर सकते हैं, हम शुरुआत करते हैं, mobile app से और बात करते हैं, Google Play Store पे, सेमको की mobile app सेमको mobile rated है, सिर्फ 2.7 पे out of 5, करीब 1285 users ने इस app को rate किया है, उसमें से अगर हम बात करें, तो 53.2 परतिशित users ने इस app को negatively rate किया है, जिसका मतलब है कि overall satisfaction score करीब 46.8 परतिशित है, industry average 81 परतिशित है, आपको थोड़ा सा perspective देने के लिए, वहीं हम कुछ stats की बात क किया गया था, ये वीडियो हम बना रहे हैं, नवंबर के last हफते 2017 में, तो करीब डेड़ साल हो चुका है, इस app को एक भी update देखे हुए, जो अच्छे stock brokers है, जिनका focus है technology की तरफ, वो अपनी mobile app को दो, तीन या maximum चार हफतों में जरूर अपडेट करते हैं, हफतों में, लेक definitely, इनका जो negative percentage score है, वहाँ पर ये justified है, कुछ concerns भी देखे गए हैं, इस application में, for example, अगर आप intraday level पर trading करना चाहते हैं, तो उस case में, आपको candlesticks बहुत limited level पर मिलेंगी, almost मिलती ही नहीं है, intraday level की trading के लिए, performance के कुछ concerns भी देखे गए हैं, अगर आप beginner है, तो user friendliness में concerns आए इस app को समझने में दिक्कते हो सकती है, design थोड़ा सा confusing है, और अगर आप इसको exhaustively use करते हैं, तो ये app कई बार crash भी हो सकती है, तो certainly application हम आपको recommend नहीं करेंगे, as of now, इसमें बहुत से improvements लाने की जरूरत है, certainly in copy update frequency cycle improve करना चाहिए, जहां पर ये अपनी app को कम से कम एक महीने में तो जरूर एक बार update करें, और उसके बाद नए features introduce करें, परानी problem से निजात पाएं, ताकि इनके जो clients हैं, या जो users इनके clients बनना चाहते हैं, अच्छा trading experience ले सकें ये mobile app की तरू, वहीं अगर हम बात करें, अधित्य अभिला money के mobile app की जिसका नाम है mobile invest, ये rated है, तीन पॉइं जो के industry average से भी कम है, 80 प्रतीशत है industry average, और वहीं अगर हम बात करें, कुछ stats की तो इनकी भी app last time 8 July 2016 को update की गई थी, number of installs 50,000 से एक लाग है, SEMCO के बराबर, यहां भी कुछ concerns है, ये app logout कर देती है, user के session को automatically बिना किसी notification के, वहीं depend करता है कौन सा smartphone यूज़ कर रहे हैं, आप लेकिन ये battery काफी consume करती है, इसमें भी user friendliness और performance के concerns देखे गए हैं, आला कि ये बहतर rated जरूर है, जहां तक बात है numbers की, लेकिन more or less दोनों applications हम आपको recommend नहीं करेंगे, trading के लिए इससे काफी बहतर mobile apps market में available है, जहां तक बात है mobile trading की, लेकिन अगर आपको इन दोनों में से ही एक का चुनाफ कर रहा है, तो आप अधित्या बिर्ला मनी की mobile app के साथ जा सकते हैं, अब हम बात करते हैं बाकी की trading platforms की और उसके लिए चलते हैं digitalblogger.com की दरफ, तो यहां पहले बात करते हैं, अधित्या बिर्ला मनी की trading platforms के बारे में, यहां पे quantity level पे अच्छा खासा range provide कर अधिता है, यह full service stock broker, terminal level solution जो के आपको download करके install करना होगा अपने computer या laptop पे, उसका नाम है अधित्या बिर्ला मनी express trade, अभी यह nest का customized version है, जिनको नहीं पता, nest basically एक NSE का trading platform है, national stock exchange of India, ने यह इसको design और develop किया है, और license दिये जाते हैं अलग लग stock brokers को उनके clients के लिए, तो जहा आपको प्रोइड की जाएंगी, टेकनिकल तता fundamental analysis, आप ठीक ठाक लेवल पे कर सकते हैं, जैसे आप देख सकते हैं कि 21 दिन का इंटोडे चार्स और करीब 50 से ज़्यादा technical indicators आपको दिये जाएंगे, उसके लावसिंस यह full service stock broker है, तो इसी application के अंदर आपको research tips, recommendations और analysis भी द browser applications की, तो इनके पास दो है, पहला है e-trade, जिसके पास ठीक ठाक लेवल पे, beginner से लेके intermediate level के user तब के लिए अच्छे खासे features है, इसमें आप ठीक ठाक लेवल पे, अलग-लग segments में trading प्लीज कर पाएंगे, इसमें आपको download ये install करने की ज़रूरत नहीं है, किसी भी browser, किसी भी device के तो आप इसे access कर सकते हैं, इसको आपने के lock-in पे click करना है, इनकी website में जाके user ID password डालना है और आप इसको use कर पाएंगे, वहीं web trading platform advanced level पे भी दिया जाता है, जो के highly advanced expert level के traders हैं, उनके लिए इसमें आप third party APIs का integration भी कर सकते हैं, ये application आपको real time portfolio tracking, अलग-लेग लेवल की phone transfer research tips, recommendations, customization, personalization, hotkeys जैसे features भी देता है, exhaustive level application है, इसका इस्तिमाल भी आप कर सकते हैं, जहां तक बात है mobile application की, इसके बारे में हम बात कर चुके हैं, certainly ये improvements में इसकी जरूरत है, concerns भी है, specially beginner level user के लिए, जहां पर logout automatically हो जाता है, तो ये mobile app हम आपको recommended नहीं करेंगे, लेकिन आप इनके client है, या बनना चाहते हैं, तो इनके web page browser application जिसमें advanced level और जो इनका e-trade application है, उसका इस्तिमाल कर सकते हैं, या terminal software का भी आप use कर सकते हैं, जहां तक बात है SEMCO के training platforms की, तो सबसे पहले बात करेंगे, SEMCO trader जो की terminal based solution है, इसमें ठीक ठाक level के features है, उतने अच्छे से match up नह के express trade के साथ, number of features limited है, वहीं speed of performance में भी कुछ concerns से देखे गए है, web page browser application, SEMCO web 5 देता है, जिसमें आपको responsive application मलती है, जिसका मतलब है कि कि किसी भी device चाहे, वो mobile हो, laptop or desktop or tab हो, कहीं भी आप इसका में इस्तमाल कर सकते हैं, किसी browser के दौरा compatibility level के issues नहीं आएंगे, लेकिन इसमें भी number of features काफी limited देखे गए है, speed ठीक है, performance level में concern नहीं है, लेकिन अगर आप beginner से लेके intermediate level की trader है, तब आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, कुछ हद तक, लेकिन उसके बाद की level, export level, advanced level trader के लिए ये application काफी basic देखेगी, वहीं mobile app के बारे में हम बात कर चुके हैं, suddenly one of the worst mobile applications है, to be very honest, अभी इसमें काफी improvements लाने की जरूरत है, update frequency cycle, certainly इनको improve करना चाहिए, इसमें बहुत मुश्किल है, ये समझना कि इतना competitive space बन चुका है, जहां तक बात है stock blocking की, और technology एक ऐसा factor है, जो differentiate कर रहा है, अलग लग stock brokers को, इसमें rocket science नहीं है, काफी obvious सा ये fact है, लेकिन फिर भी क experience provided नहीं कर पा रहे, तो certainly mobile app और web app को हम आपको recommend नहीं करेंगे, लेकिन अगर आप इनका terminal solution यूज़ करना चाहते हैं, then you can go ahead आप इसका इस्तिमाल कर सकते हैं, लेकिन वहीं अधित्य बिर्ला मनी के trading platform पी ठीक ठाक हैं, और काफी level पे Samco के trading platform से बहतर सुमिधाय करते हैं, तो यह था comparison Samco और अधित्या विल्ला मनी के बीच में, जहां पे हमने लग-लग मायनों के बारे में चर्चा की, शुरुआत की company के background से, खर्चों के बारे में बात की, brokerage देखा, trading platforms, trading products, research, customer service, exposure, काफी मायनों के बारे में चर्चा की, अब आपको देखना है कि आप अपनी details, अपनी preferences बता सकते हैं, उसके हिसाब से आपके लिए एक callback arrange किया जाएगा, broker पसंद आए तो आप उसके साथ खाता खुलवा सकते हैं, नहीं तो अपनी research continue कर सकते हैं, तो इस वीडियो में बस इतना ही आशा करते हैं कि यह वीडियो पसंद आया हूँ, अगर ऐसा है तो इसको like जरू करें, share जरू करें और definitely हमारे चैनल अर डिचले ब्लोगर को YouTube पे subscribe भी जरू करें, इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, thank you so much, bye-bye.